मैं डॉक्टर अनीता काउडिया, एसोसियेट प्रॉफेक्टर हिस्ट्री, गॉर्वेंट मीरागव कॉलेग उते पूँए, एमें फाइनल इस्ट्री पेपर थार्ड बी के अंतरद आज में जांगीर के सिक्के के बारे में पढ़ेंगे, जांगीर के सिक्के किस में पकार के थे, उनके क्या नाम है, किन धात्यों के होते थे, उन पर क्या लेख है, उनका तोल और माप क्या है, उन पर तो हम विस्तार से पर्चा करेंगे ही, लेकिन उससे पहले हम जांगीर का तारंबिक जीवन किस पकार का था, काज़ा रहाम अधन की अनिशेशन काल से समंदित मैफ़पून भट्नाओं के बारे में संक्षेप में चर्चा करने के बाद हम उनके सिक्कों के बारे में अध्यन करेंगे जांगीर के बारे में जैसा का जाता है कि काफी मन्नतों के बाद और ये कह सकते हैं कि संतों के आशिरवाद और अजमेर के फाज़ा मुईनक दिन चिष्टी की दरगा फतेपुर सिखरी के शेख सलिम चिष्टी के आशिरवाद इन सबके पश्चाद 30 अगस्त 1569 इस्वी को मुहमद सलीम का जन्म हुआ था और इस तरह से हम देखते हैं कि 1569 इस्वी में इनका जन्म हुआ और ये अकबर और मान बाई ये अकबर और जो आमेर की राजकुमारी थी उनसे पैदा हुए थे और इनका प्रारंबिक जीवन बड़े लाड़ प्यार और उससे पालन पोशन हुआ था उनके सिक्षा का ये अच्छा प्रबंद किया गया था फार्सी तुर्की अर्भी गणी थिंदी इतियास भुगो आधी भाषाओं का और आधी विश्यों का इनको ग्यान कराए गया था सैनिक सिक्षा भी इनको दी गई थी और लेकिन जो इनका विशेश रूची इनकी अध्यनाद अध्यनादी की थी इनका जो राजराउन हुआ वो अगबर की मिलत्य के बाद 1605 इसमें में हुआ था और 1627 इसमी तक इनका शाशनकाल रहा था शाशनकाल में भी 1605 से 1611 तक जांगी का स्वैम का प्रभाव शाशन पे रहा था और उसकी बाद 1611 से 1627 इसमी तक के शाशन मैसा माना जाता है कि नूर्जा की विवा के बाद उस शाशन पर नूर्जा का प्रभाव रहा था जांगीर के जहां तक चरित रादी के बारे में हम देखते हैं तो यूरोपी इतियास कारों ने उसे एक विलासी और एसफल शाशक बताया था जबकि भारती विद्वानों ने उसे एक न्याइप लिए और प्रजा पालक शाशक बताया था जांगीर के लिए का गया है कि वा अच्छा पुत्र था अच्छा पती था अच्छा मित्र था अच्छा संबंदी था और सुसक्षिता सुसब्य था तुर्की अर्भी हिंदी अन्य भाशाओं का जानकार था फार्सी भाषा पर उसका पुरा आधिपत्य था और उसने अपनी आत्म कता तुझू के बाबरी भी लिखी थी जो उसकी फार्सी भाषा में लेखन शेली और विबिन विश्यों के बारे में उसके विस्तरित ग्यान का प्रमान है उसने अपने शाषन के प्राड़ंडिक सत्परावर्शों के इत्यास का वार्णा निसमें लिखा हैं साहित्य कवीता भावन निर्मान कला संगीत चित्रकला और अन्यललित कलाओं में उसकी गैरी रूची रही थी जांगीर निर्मित इस्वार्णी भावनों में अकबर का सिकंदरे में स्तित मगबरा सरुस्रेश्ट है आगरा में नूर्जा द्वारा निर्मित इतामुद्दोला का मगबरा भी देश में अपने ढंक की सर्वत क्रिस्ट इमारतों में से एक है और नूर जांकी देखबाल में बनी लाहूर की मस्जिद भी दिल्ली में शाजादवारा निर्मित मस्जिद के बराबरी की तुलना में है जहांगीर ने सबस्दिक रूची चितरकला में ली थी और उसके समय में पूंटा तक चितरकला पहुंच भी गई थी सम्झ जौहांगीर को भी चित्रकला की बहुत अधिक जानकारी थी तो उसका ये भी दावा था कि यदि उसके सामने कोई चित्र लाया जाए कि ये किसने बनाया है तो वो चित्र देखकर उस चित्रकार का नाम बता देता था यदि उस चित्र में कई चित्रकारों ने मिलकर उसका चित्रन किया है तो वो ये भी बता देता था कि उस चित्र का कौन सा भाग इस कलाकार ने बनाया है इसलिए जाहंगीर के काल को मुगल चित्र कलाका स्वानी युग भी कहा गया है चित्रकारी के अत्रिक्त जांगीर को सुन्दर बाग लगवाने का भी शोग था काश्मीर में शालीमार बाग निशाद बाग और लाहुर के कुछ बाग उसकी योजना के अनुसार ही बनवाए गए थे लगवाए गए थे कुछ इत्यासकारों के अनुसार उसके चरित्र में कई दोश्ते बोगविलास और मध्यपान उसका प्रमुख शोग था इसके अत्रिक्त जांगीर के चरित्र की दुर्बलता थी कि अपने निकट के आत्मी जनों की प्रवाव में आ जाता था और साथ ही अपने पिता के खिला अपने पिता के समय में उसने किसी भी युद्धवियान में रूची नहीं ली थी उसके शैशनकार में विजियें या तो शाजा या अन्य सैना पतियों नहीं की थी और ऐसा भी कोई उधारण नहीं मिलता जिससे यह पता चले कि उसने सैना की व्यवस्ता और अनकोशल बाड़ाने की कोशिश की हो और ऐसे उधारण दिया में नहीं मिलता है फिर भी जहांगीर को सफल और प्रजा पालक शाशक माना जाता है उसकी सफलता इसमें थी कि उसने अकबर के समय स्तापित शाशन व्यवस्ता को कायम रखा और उसके राज्यकाल में जनता की आर्थिक इस्तती अच्छे स्तर पर थी द्योग व्यापार की दशा भी उन्नत यदिपी उसमें अंग्रेजों से अंग्रेजों ने भारत से व्यापार करना शुरू कर दिया था और जांगीर के दरबार में भी कई अंग्रेज आये थे जो यहां व्यापार करना चाते थे कई राजदूत इसमें आये थे उनने विल्याम एडवर्ड था या फिर उसके ब और व्यापार का उद्धेश इरा था लेकिन यहां हम देखते हैं कि जाहंगीर जो थे यदिपी उनके बारे में जो विद्वानों के मत मिलते हैं उसमें एल शिरीवास्तव ने जो मुल्यांकन किया है कि जांगीर को ने तो हम मान शाइशक की उपादी से आलंकरत कर सकते हैं और ने उस को एक कुशल राज्यतिगही मान सकते हैं और नहीं एक विलक्षन विवेक यूच्ट प्रबंद करता ही कह सकते हैं उसको किसी भी प्रकार सेना नायकों राज्यतिग्यों की रथम SHT रहता था इस तरह से जांगीर के बारे में हमें ये जांकारी इत्यास के लेखकों द्वारा मिलती है अब हम जांगीर के सिक्कों के बारे में चर्चा करेंगे जांगीर का राजय रोहन जसम ने कहा कि अक्बर की मुड़त्य के बाद हुआ था तब उसने सिक्के न ढालने का आधेश दिया था यदेपि टकसालों ने इस आधेश का पालन नहीं किया आगरा टकसाल ने इस दोरान उस सोने के सिक्के छंद प्रकार के जारी किये जांगीर का सोने का सिक्का चोकोर और अगर भाग पर छंद जैसे लिखावा था जद अस्त अज मुहर अकबर बादशा नूर बारिन जल नाम शाह नूर आला नूर एक सोने की मौर जिसमें अकबर का धड़ बताया गया है उस पर जांगीर के प्रथम तित्थी राज्य तित्थी तता ही इज्री वर्ष लिखा गया है इस प्रकार के सिक्कों को सलीमी प्रकार कहा जाता था एमदाबाद और काबूल की टक सालों में भी राजकुमार सलीम के नाम के चांदी के सिक्के जारी किये गये थे राजा रोन के तुरंदबाद जांगीर ने सोने और चांदी के सिक्कों के वजन में 20 प्रतिशत की व्रद्धी की थी और अर्थार्ट सोने के सिक्कों का वजन अब 202 ग्रेन था और चांदी के सिक्कों का वजन 212 ग्रेन कर दिया गया था चार वर्ष के बाद सिक्कों का पुन्य प्रतिशत बढ़ाये गया और अब ये सिक्के 212 सोने के हो गए थे 212 ग्रेंड के और चांदी के सिक्के 222 ग्रेंड के बनने लगे थे किन्तु छटे वर्ष में लोगों द्वारा इस वजन व्रद्धी पर जब आपत्ती की गई और तब अकबर के समय में जो वजन सिक्कों का था जांगेर के काल में वही वजन वापस रखा गया तो अब सोने के सिक्के 170 ग्रेंड के और चांदी के सिक्के 178, 178 ग्रेंड के प्रारम की गए जो कि उसके रज्यकाल के अंत तक भी चलते रहे थे बने रहे थे शाषन की प्रत्थम वर्ष में विभिन वजनों के सिक्के डाले गए थे और उन्हें नए नाम से जारिक किया गया था बाकियात जहांगिरी के अनुसार सोने का सिक्का नूर शाही कहलाता था ये सो तोला का होता था नूर सुल्तानी पचास तोला का होता था नूर दौलत बीस तोला का नूर करम दस तोला का नूर महर पास तोला का नूर जहानी एक तोला का, नूरानी आदा तोला और खानी चोथाई तोला तो ये सोने के सिक्के के तोलमाप थे नूर इशाही सो तोले का है, महीं पचास तोले का नूर इस सुल्तानी था और नूर इशाही सोने के हमें अलग अलग तोली के कम, जादा से कम के सिक्के जांगिर के समय में मिलते हैं इसी तरह से चांदी के सिक्के इनके भी अलग अलग नाम थे कोकावे ताली सो तोले का, कोकावे वक्त पचास तोले का, कोकावे साध पांस तोले का जाहांगीरी एक तोला, सुल्तानी आदा तोला, एशियारी चोथाई तोला और खेरे काबून दश्मल प्रणाली के सिक्के थे जहां तक जाहंगीर के सोने के सिक्कें की बात है उसमें हमें एक सिक्का मिलता है छंद प्रकार का सिक्का जो कि राजा अभिशेक के बाद जाहंगीर के ने आदेश दिये थे कि उसके सोने और चांदी के सिक्कों पर छंद का प्रियोग किया जाना चाहिए जिसको अमीन उल अमरा शरीफ खान इस पर लिखा होता था और जाहंगीर के छंद प्रकार के सिक्के के अगरभागपर शाहन उरुद्दिन जाहंगीर इबन अकबर बादशा अकबर के उपर राज्य का तीसरा वर्ष लिखा मिलता है और प्रस्ट भागपर रुई जर साथ नुरानी बरंग मेहर बमाहा जर्ब लोहार हिज्री समवत एक हजार सोला दाइनी और लिखा मिलता है जाहंगीर ने टकसाल की संख्या बहुत कम कर दी थी आगरा, एहमदबाद, अजमेर, गुरानपूर और दिल्ली से सोने, चांदी और तांबे के सिक्के ढाले जाते थे अहमद नगर, फतेपूर, जाहंगीर नगर, काश्मीर, लाहोर और पटना की टकसालों से केवल सोने के सिक्के जारी किये जाते थे काबूल, कंदार, सूरत, अगबर नगर, इलाबाद, बरार, हापुड और पंच नगर से भी चांदी और तांबे के सिक्के जारी होते थे रोहतास, गुर्दरा, दक्षिन इन दोनों टकसालों में केवल चांदी के सिक्के बनाए जाते थे बरार, नारनौल और उधेपुर में केवल चांबे के सिक्के बनाए जाते थे प्रथम तीन वर्ष के सिक्कों पर ही हमें चंद प्रकार के प्रयोग मिलता है इस काल में कल्मा प्रकार के सिक्के भी बनाए गए थे जिसमें जाहंगीर ने कल्मा का फिर से प्रियोग किया था और खलीफा का नाम अंकीत करवाय था इस प्रकर के सिक्कों के एक भाग पर कलमा और दूसरे भाग पर नुड़ोदिन मुहमाद जांगीर बाथशा जांगीर लिखा हुआ मिलता है इलाही संवत का अप्रियोग जहांगीर ने नहीं किया उसके सिक्कों पर उसके राजिकाल के वर्ष और हीज्री संवत दोनों का उलेख मिलता है राजिकल की छटे वर्ष के बाद सिक्कों पर नूरुद्दिन, जहांगीर, शाह अकबर, शाह और दूसरी तरफ टकसाल का नाम, महिने का नाम, शाशन का वर्ष और हीज्री समवत मिलता है इस प्रकार के सिक्के 19 वर्ष तक जारी किये गए थे इन सिक्कों के अलावा छंद प्रकार के कई सिक्के जारी किये गए विबिन न टकसालों में विबिन प्रकार के छंदों का प्रियोग किया गया और चान्दी के टंके में एक और जहांगीर शाह, 1027 सीजरी लिखा है और चारों और छंद लिखे होते थे छटे और नवे वर्ष में जहांगीर ने सोने के सिक्के बनवाए जिस पर उनकी स्वेम की आकरती मिलती है संबलते हैं ये सिक्के उसके चहते व्यक्तियों को दिये जाते थे कुछ सिक्कों पर जहांगीर की आकरती विबनमद्राओं में भी मिलती है जहांगीर के सोने का सिक्का एक जिसमें जहांगीर की आकरती बाई और शा भी है जहांगीर शागबर शाहा और दाई और सनह छे जुलुस लिखावा है प्रस्ट बाग पर राजकी प्रतीक उक्तावा सूरज और शेर और उसके नीचे सनह एक हजार बीस हीजरी समध है कुछ शिकों पर उसके हाथ में फूल या कप दिखाई देता था सात्य वर्ष के सिक्कों में राजक को आसनमुद्रा में हात में कप लिए दिखाया गया है 21 दोने के सिक्के में जहांगीर सिंगासन पर आसनमुद्रा में बैटावा है दाइं तरब मुग किये वे हैं सीर्यात में प्याला आकरती प्याला आकरती के दोनोर चंद कजा बर सिक्का जर कर्द तस्वीर शाबी हजरत शाह जांगीर और प्रस्ट भाग में मद्य में सूरज चंद हारूफ जांगीर वे अलाग बल जरोज अजल दर अदत शुद बराबर यमुम सनच दाइं और जर्ब अजमेर एक हजार बाइस बाइं और लिखा रहा है राशी प्रकार के जो सिक्के मिलते हैं वो उनके राजिकाल के तेरवे वर्ष में इन्होंने जारी किये थे कुछ परिवरतनों के साथ पहले ये रिवास्ता की सिक्कों पर एक और जहांगीर और दूसी तरफ शाषन का मास और शाषन का समवत होता था अब उनके इन मस्तिक्ष में ये आई कि मास के नाम के बज़ाए मास की राश्ची की सूरत बनाई जाए जैसे फरवरी के महीने फरवर्दीन के महीने में भेड अदिविस्ट के महीने में बैल की आकरती और जिस महीने का सिक्का हो उस माह में उस नक्षत्र के महीने में सूरी हो तो उसी के शक्ल के सिक्के पर बना दी जाए जहांगीर के असी सोस्ती और वाक्याते जहांगीरी में भी जहांगीर के सिक्के उसके आदेशानुसार बनने लगे थे ये राशियां राशियों के चिन्नों के साथ सिक्कों पर खुदी वे मिलती है जहांगीर के सिक् लिखने की परंपराती कला उन्नती के शिकर पर पहुंच गई थी, सिकों पर बहुत खुबसूरती से छंद लिखे गए थे, लिखने का धंग, अत्यन सुन्दर और कला की द्रस्टी से मुगलकाल में जांगीर के सिक्के सबसे स्रेस्ट माने जाते हैं, जांगीर की बात की समय उसका स्वास्त खराब रहने लगा, शाडेरिक और मानसिक जस्टी से कमजोरी रहने की वज़े से नूर जांगीर के 19 वर्ष से नूर शाशिका के रूप में कारी करने लगी थी, सिक्कों के माध्यम से उसने इस बात की गोशना कर दी कि अब सिक्के आगरा, इलाबाद, एम प्रवा, जहांगीर, आदी जुए, उसके आगे फिर बना मूर्जा बाद्शा बेगम जडू, इसका रते शाह, जहांगीर की आग्या से सो गुना जादा सुंदर हो जाता है, जब उस पर नूर भादशा बेगम का नाम लिखा होता है, इस प्रकार के सिक्के जहांगीर के राजिकाल के अंतिम समय पे जारी किये गए थे तांबे के सिक्के भी बहुत कम मिलते हैं उसके शाशनकाल के आरम में तांबे के सिक्के चो टंक की सिक्के कहलाते थे जो अकबर के टंकों के समान थे और सिर्फ अकबर शाही के स्थान पर अब शाह सलीमी लिखा गया था और उ पर लिखा हुआ मिलता है इस प्रकार के सिक्के समस्टक सालों से जारी किये गए थे जांगी और शायजा के मध्य दावत बक्ष मात्र तीन महिने के लिए राजगदी पर बैठा लाहूर से उसने चांदी के सिक्के जारी किये जिनमें एक और कलमा और दोसी तरफ अबू का प्रियोग किया था